जब घर में कोई ख़ास ओकेजन हो, कोई बर्थडे हो, कोई भी पार्टी हो तो आप ये potato bites ज़रूर बनाएं। बच्चे इन्हें देखते ही उछल पड़ेंगे, बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगे और जब बच्चे खुश होते हैं तो माएँ भी बहुत ज़्यादा खुश होती हैं। सबसे अच्छी बात इनकी potato bites की क्या है कि आप इन्हें बना करके पहले ही फ्रीज में रख देंगे तो दो तीन दिन पहले भी बना करके रखेंगे, बाद में फ्राई करके जिस दिन पार्टी है एंजॉय करें। तो चलिए, बहुत आसान सी recipe है, बहुत सिंपल सी recipe है, बहुत जल्दी बनके ये तैयार हो जाते हैं, जो मार्केट में बहुत ज़्यादा पैसों में आपको अवेलेबल होते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के बनाना शुरू करते हैं, लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, बेल आइकन को ऑल करें। अब यहाँ पे सबसे पहले मैंने ले लिए हैं आलू। आलू यहाँ पे मैंने लिए हैं चार। अच्छे से इन्हें बॉईल कर लिया था, बहुत एकदम से पतले इन्हें मतलब पानी जैसा नहीं बना देना है, टाइट रहने चाहिए थोड़े ये, और इन्हें ठंडा होने के बाद मैश कर लेंगे। अब आलू को फोड़ने के बाद इसमें मैंने डाल दिया चिली फ्लेक्स, जो कुटी हुई लाल मिर्ची होती है। अब इसमें मैंने डाल दिया है ऑर्गेनो और लहसुन का पाउडर, गार्लिक पाउडर। अब मेरे पास ऑनियन पाउडर नहीं था तो मैंने इसमें ऑनियन का जूस निकाल के डाल दिया है। एक चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है रवा सूजी, तीन चम्मच मैंने इसमें कॉर्नफ्लावर डाल दिया है, कॉर्न स्टार्च बोलते हैं, और ब्लैक पेपर डाल दिया है आधा चम्मच, और थोड़ी सी एक चम्मच डाल दिया इसमें मैदा। सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। आप अवॉइड भी कर सकते हैं मैदा को, डालना चाहें तो डाल दें, वरना तो अवॉइड भी करते हैं। डालेंगे तो थोड़ा अच्छा रहेगा क्योंकि मार्केट में जो recipe होती है यही बिल्कुल ऐसी होती है। अब इसमें हम डाल देंगे ब्रेड क्रम्स। लेकिन पर्सनली मैं आपको बताऊं तो मुझे ब्रेड क्रम्स बिल्कुल भी पसंद नहीं है, लेकिन मार्केट वालों में बिल्कुल इस तरीके से क्रम्स होता है जो डल के आता है। आप इन्हें बिना क्रम्स डाले भी बना सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। बिना क्रम्स के बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, लेकिन बिल्कुल मैं मार्केट वाले बना करके बता रही हूँ तो इसलिए मैंने इसमें डाला। लगभग चार चम्मच डाला है मैंने इसमें क्रम्स। अगर आप क्रम्स नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसमें कॉर्नफ्लावर की मात्रा को बढ़ा दें और अच्छे से मिक्स कर लें। और ये हमारा डो लग के हो गया है रेडी। अच्छे से इसे चिकना कर लेंगे और बस थोड़ा सा ऑयल लगा करके इसे रख देंगे हम साइड में। और अब इसके हम इस तरीके से राउंड राउंड बॉल बना लेंगे। आप कोई भी शेप दे सकते हैं। तो मैं जो मार्केट में थोड़ा मिलता है potato bites उस तरीके की शेप बना रही हूँ। आप बॉल बना लें या फिर एग शेप में बना लें, जो भी आपको मन करे, लेकिन मैं थोड़ा जो मार्केट में आते हैं उस तरीके से देखिए इस तरीके की शेप बना रही हूँ। बहुत आसानी से इसकी शेप बन जाती है, ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है। आप इस तरीके से बना करके उन्हें इन्हें फिर कोट करके आप फ्रिज में भी रख सकते हैं आराम से। एक हफ्ते भी रख देंगे तब भी ये आराम से ठीक रहते हैं, ख़राब नहीं होते हैं। और जब भी मन करे कोई गेस्ट आए या फिर पार्टी हो, झटपट से निकालें, ऑयल में फ्राई करें और इन्हें रेडी कर लें। अब इनकी कोटिंग के लिए हम एक स्लरी तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने कॉर्नफ्लावर ले लिया है तीन चम्मच भर के, ये देखिए। और अब इसमें हम पानी डाल देंगे और इसे एकदम से पतला बनाना है हमें, ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है।
बहुत पतला होता है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होता है। मैं आपको चम्मच से दिखाऊँगी, देखिए इस तरीके से ये होना चाहिए। ये देखिए अच्छे से घुल गई है, ये स्लरी तैयार हो गई है और मैं चम्मच में दिखाऊँगी। ये देखिए पीछे इस तरीके से वाइटनेस होना चाहिए, इतना वाइट होना चाहिए। ये परफेक्ट स्लरी हमारी बनके रेडी है। अब हम यहाँ पे ले लेंगे potato bites को कोट करने के लिए कॉर्न फ्लेक्स। अच्छे से ये मार्केट में मिल जाते हैं, आराम से मिल जाते हैं। इन्हें इस तरीके से कूट लेंगे, इनका एक दरदरा पाउडर इस तरीके से हम रेडी कर लेंगे। अच्छे से कूटने के बाद ये रेडी हो जाएगा। और ये जो स्लरी हमारी रेडी हुई है, ये जो बैटर रेडी हुआ है, इसमें हम डालेंगे potato bites को। इस तरीके से राउंड घुमाएंगे और सभी को फिर इसमें डाल करके साइड में इस तरीके से कोट कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से कॉर्नफ्लेक्स में अच्छे से कोट कर देना है काफ़ी अच्छे से इस तरीके से। तो ये देखिए ऊपर अच्छे से कोट हो जाएगा। और इस तरीके से सारे potato bites को हमें कोट कर लेना है और साइड में रख देंगे। और जब सारे अच्छे से कोट हो जाएंगी तो इन्हें एक घंटे के लिए हमें फ्रीज में रख देना है और एक घंटे बाद हम इन्हें फ्राई करेंगे, ये ताकि अच्छे से सेट हो जाएं, चिपक जाएं। और ये देखिए एक घंटा हो गया है और अच्छे से ये सेट हो गई है। और अब हम इन्हें फ्राई कर लेंगे ऑयल में। ऑयल हमारा मीडियम गर्म है, ज़्यादा हीट ज़्यादा हाई गर्म नहीं होना चाहिए, वरना तो ये ऊपर से जल जाएगी और अंदर से कच्ची रह जाएगी। और धीमी आंच पे आराम से इन्हें सिकने देना है। और ये परफेक्ट हमारा potato bites बनके हो गया है रेडी। आप इन्हें ज़रूर ट्राई करें। जब भी पार्टी हो, हफ्ते भर पहले भी पहले भी बना करके इन्हें रख देंगे तो ये ख़राब नहीं होंगे, फ्रीज़र में रख दें आराम से। और जब भी पार्टी हो एंजॉय करें इन्हें बना करके, बच्चे बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगे, आप भी खुश होंगे, काम भी कम होता है अगर पहले बना के रख देंगे। ज़्यादा एक हफ्ते भी पहले बना के नहीं रखना चाहते हैं तो आप एक दो दिन पहले भी इन्हें बना के रख सकते हैं या फिर साथ के साथ बना लें, जैसा भी आपका मन करे। और बच्चे इन्हें देख के बहुत खुश हो जाएंगे, आप भी इसे एंजॉय करेंगे, बच्चे भी एंजॉय करेंगे। बिल्कुल मार्केट जैसे परफेक्ट बाइट्स आपके बन के तैयार होंगे। अगर recipe पसंद आए तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, लाइक कर दें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं नई recipe के साथ alka's healthy kitchen में। तब तक अपना ख्याल रखें। Thank you, bye bye.